YouTube पर quality content की कमी नहीं है, बस उन्हें परकने में समय लगता है ऐसे में higher mathematics पर वीडियो ढूनना और भी मुश्किल चैनल को subscribe करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियो लाता रहूँ Now let's begin Hello friends, welcome back to another video of this playlist Make sure that की आपने इसका previous वीडियो जरू तेका हो तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे How we can find the solution of non-homogeneous Fredlom integral equation of second kind अब ऐसे में Fredlom integral equation क्या होता है इस पर मैंने already वीडियो बना रखा है आप चाहे तो description box में जाके देख सकते है Homogeneous, non-homogeneous हम कब कहेंगे इस पर भी वीडियो बना रखा है आप चाहे तो देख सकते है, link is in description तो यहाँ पर हम find करने जा रहे है जो भी हमारे पास non-homogeneous Fredlom integral equation है जो की second kind का है इस type की integral equation का हम find करने वाले solution अब solution find out करने के बहुत सारे method है आप चाहे देख सकते हो बट मैं आपको AK करके method बताऊंगा और हर एक method पर मैं at least 2 example आपको solve करके दूँगा ताकि आपको method बहुत ही अच्छी समझ में आ जाए तो यहाँ पर हम जो देखने वाले है इस वीडियो में जिस method का नाम है Adamian Decomposition Method ठीक है उसके बाद हम देखेंगे Modified Decomposition Method और Noise Term Phenomena जो कि फिलाल इसी के अंदर आता है तो सबसे पहले हमें पढ़ना जरूरी है कि Adamian Decomposition Method होता क्या है और उस पे based एक example solve करूँगा मैं इस वीडियो में ताकि आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको पहले कुछ चीज़े बता देना चाहता हूं अगर मैं किसी चीज को गलत प्रणाउंस करूँ या फिर लिखने में मुझसे थोड़ी बहुत mistake हो जाए तो please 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 मुझे उसके लिए माफ कर देना तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ तो हम लोग find करने वाले है solution of Adamian Decomposition Method तो इसका जो भी solution आएगा वो series के form में होगा अब उस series को हम generate कैसे करेंगे वह मैं आपको यहां पे कुछ steps पताऊंगा तो step 1 आपको क्या करना है u naught of x को f of x से set कर देना है या फिर हम बोल सकते हैं आपको initially consider करना है कि जो भी हमारा u naught of x होगा वो क्या होगा f of x होगा अब f of x क्या है आपको पता है कि जो भी हमारे पास standard result है standard form है इस standard form में जो हमारा f of x होगा वो ही f of x यहां पर है और same lambda भी वो ही यहां पर वक करने वाला है तो next point में हमें क्या करना है next step में क्या करना है कि u1 of x हम define करने वाले है which is defined by lambda times integration a to b k of x t u naught of t dt यह जो भी u naught of x आया है इसकी help किसे हम u1 of x define करने वाले है अब यहां पर u naught of x है और यहां पर u naught of t है तो simply हम क्या कर देंगे इस equation में जहां जहां x है वहाँ पर t से replace करके इस equation में हम put कर देंगे और ऐसे में हम find कर सकते है u1 of x similarly u2, similarly u3 and so on हमारा चलता रहेगा in general हम कह सकते u n of x तो उसका solution आपको क्या करना है कैसे given होगा आपको simply क्या करना यह जो भी आपने u naught, u1, u2 find क्या इन सब को add करते चलो देखो सब को add कर दिया और add करने पर जो भी आपका answer आएगा वो होगा required solution of non-homogeneous fredlom integral equation of second kind इसका solution बन जाएगा तो आपको मैं एक example से समझाऊँगा ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए तो बढ़ते हैं सबसे पहले example number one की तरफ तो यह हमारे पास एक example number one है इसमें हम क्या करने वाले है इस non-homogeneous fredlom integral equation of second kind का solution find करने वाले है आप solution का method यूज करने जा रहा हूँ उसका नाम है adomian decomposition method या simply कभी कभार इसे decomposition method भी कहा जाता है तो सबसे पहले हम लिख देंगे इसका standard form से compare करके कुछ terms हम सबसे पहले लिख देंगे तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिखेंगे comparing with standard form हम इसको क्या कर देंगे compare करतें है standard form से comparing with standard form और हमें सबसे पहले क्या क्या चाहिए f of x चाहिए फिर हमें alpha define करेंगे और lambda define करेंगे तो सबसे पहले इसको compare करेंगे standard form से comparing with standard form तो हम लोग को पता है standard form हमारा कैसा रहता है वो इस pattern करेता है u of x equals to f of x तो यहाँ पर जो f of x है वो simply आपका बन जाएगा यहाँ पर लिख देता हूँ मैं simply f of x is same as e raised to x minus 1 फिर plus lambda times integration अब lambda तो यहाँ दिख नहीं रहे तो lambda की choice कितनी हो जाएगी simply 1 हो जाएगी integration k of x t, k of x t को kernel भी कहा जाता है तो यहाँ से हम लिख सकते है कि हमारा k of x t आ जाएगा it is a function on two variables x and t तो यहाँ पर हमें simply मिल जाएगा k of x t is same as t तो यहाँ पर हमने सारे चीज़ compare करके standard form से compare करके लिख दी है तो अभी हम find करने जा रहे है इसका solution solution के लिए मैं आपको already बताया है कुछ steps follow करेंगे तो यहाँ पर हम लिख सकते है u not of x is same as e raised to the power x minus 1 next हम find out करने कोशिश करेंगे जो कि है u1 of x so u1 of x is defined by lambda times integration a to b k of x t ut of u not of t dt but आप देख सकते हो lambda 1 है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा integration a to b integration is 0 to 1 क्योंकि a हमारा lower limit है और जो b है वो हमारा upper limit है k of x t simply हमको पता है वो t है t into u not of t but u not of x है तो मैंने already आपको बताया है जहाँ जाए x है हमाँ पर simply t put कर देना है हमें मिल जाएगा तो इसका हमें integration find करना है integration 0 to 1 t into e raised to the power t minus t dt अब मैं integration को split कर दूंगा integration 0 to 1 t into e raised to t minus integration 0 to 1 t into dt यहाँ पे बिया जाएगा dt अब आप यहाँ देख सकते हो t into e raised to the power t चल रहा है मतलब यहाँ पे आप यूज कर सकते हो by parts I hope आपको by parts पता होगा तो simply मैं ऐसा मान के चल रहा हूं कि आपको पता है तो इसका हम solution find कर सकते हैं 0 to 1 t dt अब मैं इसको integrate कर दूंगा तो मिल जाएगा t e raised to the power t का integration e raised to the power t होता है minus e raised to the power t minus इसका integration आजाएगा t square by 2 hold integration term ranges from 0 to 1 तो यहाँ पे 1 पूट कर देंगे तो 1 into e raised to the power 1 minus e raised to the power 1 minus 1 upon 2 minus यह टम होई यहाँ पे 0 पूट कर देंगे तो 0 हो जाएगा minus minus become plus e raised to the power 0 is 1 minus 0 तो यहाँ देख़ो क्याखे terms cancel हो रहा है यहाँ आप e raised to the power 1 और minus e raised to the power 1 get cancelled हापे simply मिल गया 1 minus 1 by 2 ये 1 minus 1 by 2 अब 1 minus 1 by 2 is simply 1 by 2 तिहां से हम बोल सकते हैं कि u1 of x कितना आ गया 1 by 2 आ गया अब हम next term find करने की कोशिश करेंगे जो की है हमारा u2 of x which is given by lambda times integration a to b fk of x t into u1 of t dt u1 of t dt हापे सब चीज़ पूट कर देंगे lambda is 1 integration lower limit to upper limit k of x t है t into u1 of t again u1 of t constant है इसलिए हमें 1 by 2 मिल जागा dt तो हापे 1 by 2 term बाहर आ जाएगा integration से क्योंकि वो constant है अंदर है जाएगा t का integration हापे हमें मिल जाएगा 1 by 2 t का integration t square by 2 range is from 0 to 1 which is same as 1 by 2 into 1 by 2 again हमें मिल जाएगा है यहापे solve करने पर 1 by 2 का square मिल जाएगा यहापे आप देख सकते हो u2 of x हमें मिल गया एक चीज़ observe करो यार यहापे हमें दिख रहा है u1 of x आया 1 by 2 u2 of x आया 1 by 2 square कहीं ना कहीं हम बोल सकते कि जो भी u3 of x आयगा वो कितना आएगा 1 by 2 cube आएगा ऐसा हम assumption कर रहा है क्योंकि हमें pattern दिख रहा है तो कहीं ना कहीं हम एक बार u3 भी find कर लेंगे ताकि हमारा जो pattern है वो confirm हो जाए कि हमारा pattern सही है ऐसा कब तक करना है जब तक हमें pattern observe ना हो जाए फिलाल यहां पर हो चुका है पर फिर भी confirmation के लिए मैं u3 of x आपको find करके दिखाता हूं तो यहां पर हम next time find करेंगे u3 of x तो हमें मिल जाएगा u3 of x is same as lambda times integration 0 to 1 k of x t which is t into u2 of t but u2 of t कितना आया था 1 by 2 square आया था जैसे कि हमें पीछे देखा था into dt अब हम क्या करेंगे 1 by 2 square बाहर आ गया again t का integration t square by 2 ranges from 0 to 1 which is same as 1 by 2 square इसका integration हम करके मिल जाएगा 1 by 2 minus 0 that is 1 by 2 which is same as 1 by 2 cube which is same as 1 by 2 cube हमें मिल गया u3 of x देखो हमें वही जो हमने कहा था pattern हमें observe हो चुका है तो in general हम बोल सकते है un of x equals to 1 by 2 raised to the power n अब हम क्या करेंगे हमारे पास सारे terms मिल चुके अब simply हमें पता है कि u of x क्या देगा u of x is given by which is a solution of given फ्रेडलाम इंटीगल equation उसका solution u of x से denote करेंगे जो कि होगा हमारा u not of x plus u1 of x plus ऐसे हमें add करते चलना है जितने भी आपने निकाल infinitely many terms को add करना है तो u not of x कितना आया था आपको पता हो हमने u not of x से define क्या था जो कि हमारा वो term था तो आप देख सकते हो u not of x कितना था e raised to the power x minus 1 था तो यहाँ पर मैं simply लिग दूँगा e raised to the power x minus 1 plus u1 of x u1 of x हमने find क्या 1 upon 2 आया था plus u2 of x 1 upon 2 square plus u3 of x 1 upon 2 cube मतलब यह जो result है यह कप के लिए true है n is bigger equal 1 किसके बाद के लिए true है n equal to 0 रहा तो उसके लिए u of e raised to the power x minus 1 हमें term देखने को मिला था तो यह term हमें मिल गया अब हमें क्या करना है इस पूरे terms का यह sequence है एक series है आपके पास इस series को हमें solve करके answer लिख देना है वो हमारा बन जाएगा solution of redlam integral equation तो देखो u of x equals to e raised to the power x minus 1 plus इन सब में से मैं 1 by 2 common निकाल दूँगा तो 1 by 2 common दे लिया तो सबसे पहले हमें बन जाएगा 1 plus 1 upon 2 plus 1 upon 2 square मतलब क्या है यह कहां converge करेगा ठीक है इसका answer क्या आएगा एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ यह जो series है यह एक GP है geometric progression series है अब इसमें जो है geometric progression है और यह infinitely term है क्योंकि infinite है finite series नहीं है यह infinite वाली series है तो यहाँ पर हम लोग find करेंगे सबसे पहले common ratio तो common ratio कितना आ जाएगा next term divided by first term जो कि 1 by 2 divided by 1 is common ratio तो common ratio मिल जाएगा 1 by 2 similarly आपको भी 2 term ले लो consecutive term next term divided by first term कर दो आपको मिल जाएगा common ratio तो common ratio है 1 by 2 अगर common ratio इस interval में range करता है minus 1 to 1 तो उस time पर अगर वो series infinite है तो आपको सा solution जो होता है sequence का जो summation आता है वो मिलता है हमें 1 upon 1 minus r तो यहाँ पर हम लिख सकते है 1 upon 1 minus r बट r कितना है 1 upon 2 है यह अपने class tool ने पढ़ा होगा gp क्या होता है ठीक है तो उसी साब से हम लिख देंगे e raised to the power x minus 1 plus 1 by 2 और इसको जब हम solve करेंगे तो नीचे आजाएगा half बट 2 पर चले जाएगा और नीचे आजाएगा solve करके दिखना यही answer आएगा 2 to get cancelled तो हमें मिल जाएगा e raised to the power x minus 1 plus यहाँ पे cancel होके 1 बजगा अब minus 1 plus 1 also get cancelled हमें simply मिल जाएगा e raised to the power x तो यहाँ पे आप दिख सकते हो कि यह जो u of x है यह हमें मिल जाएगा e raised to the power x और यह हमारा बन जाएगा solution क्या बन जाएगा solution of non-homogeneous non-homogeneous fredelome integral equation of second kind यह उसका बन जाएगा solution ठीक है तो next video में हम देखेंगे एक और example जो की इसी concept पे based होगा जो की है adamian decomposition method यहाँ simply इसको decomposition method भी कहा जाता है फिर उसके बाद हम देखेंगे modify decomposition method ठीक है उसी के अंदर आता है just यह जो method है इसको थोड़ा सा modify किया गया है modify decomposition method यह इसी method के अंदर आएगा फिलाल हमने यहाँ पे देख लिया है कि decomposition method adamian decomposition method होता क्या है हम कैसे उसके solutions फाइंड करते है ठीक है I hope guys आपको मेरा वीडियो समझ में आया होका अगर वीडियो समझ में आया है तो वीडियो को एक like कर दीजे अपने दोस्तों के साथ इसे share कर दीजे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे मिलते नेक्स्ट वीडियो में अगर मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आया है तो like, dislike जरूर कीजेगा ताकि हम समझ पाए कि आपकी पसंद क्या है कमेंट कीजे, share कीजे और सबसे जरूरी बात चैनल को सब्सक्राइब कीजे थैंक्यू सो मच, love you, take care, bye bye